नमस्कार दोस्तों, कथा मंथन में आपका स्वागत है। कथा मंथन में आज की कहानी है नाग पूजा, लेखक मुंशी प्रेमचंद। प्रातःकाल था। तिलोत्तमा ने वाटिका की ओर देखा तो वृक्ष और पौधे ऐसे निखर गए थे जैसे साबुन से मैले कपड़े निखर जाते हैं। चिड़ियों में असाधारण चंचलता थी, डाल डाल पात पात पर चहकती फिरती थी। तिलोत्तमा बाग में निकल आई। वह भी इन पक्षियों की भांति चंचल हो गई थी। कभी किसी पौधे को देखती तो कभी किसी फूल पर पड़ी हुई जल की बूंदों को हिलाकर अपने मुंह पर शीतल छींटे डालती। सहसा उसे एक काला वृद्ध का सांप रेंगता दिखाई दिया। उसने चिल्लाकर कहा, अम्मा नाग जी जा रहे हैं, लाओ थोड़ा सा दूध उनको उनके लिए कटोरे में रख दूं। अम्मा बोली, जाने दे बेटी, हवा खाने निकले होंगे। गर्मियों में कहाँ चले जाते हैं, दिखाई नहीं देते। कहीं नहीं जाते बेटे, अपने बाम्बी में पड़े रहते हैं। कहीं नहीं जाते मतलब? बेटी हमारे देवता हैं, कहीं क्यों जाएंगे? तुम्हारे जन्म के साल से ये बराबर यही दिखाई देते हैं, किसी से नहीं बोलते। बच्चा पास से निकल जाए पर जरा भी नहीं ताकते। आज तक कोई चूहिया तक उन्होंने नहीं पकड़ी, तो खाते क्या हैं? हवा खाते हैं, हवा पीकर रहते हैं। अरे ये दिव्य आत्माएं होती हैं, इन्हें पूर्व जन्म की बातें याद रहती हैं, आने वाली बातों को भी ये जानते हैं। कोई बड़ा योगी जब अहंकार करने लगता है तो उसे दंड स्वरूप इस योनि में जन्म लेना पड़ता है। इनकी पूजा ना करो तो क्या होगा? कैसी बच्चों जैसी बात करती है, नाराज हो जाएं तो सिर पर ना जाने कैसी विपत्ति आ पड़े। तेरे जन्म के साल पहले पहल दिखाई दिए थे, तब से साल में दस पाँच बार अवश्य दर्शन दे देते हैं। इनका ऐसा प्रभाव है कि आज तक किसी के सिर में दर्द तक नहीं हुआ। इस प्रकार कई वर्ष बीत गए। तिलोत्तमा बालिका से युवती हो गई। विवाह का शुभ अवसर आ पहुंचा। बारात आई, विवाह हुआ। तिलोत्तमा भी पति गृह जाने के लिए तैयार हो गई। नई वधू का श्रृंगार हो रहा था। भीतर बाहर हलचल मच रही थी। ऐसा जान पड़ता था कि भगदड़ पड़ी हुई है। तिलोत्तमा के हृदय में वियोग दुख की तरंगें उठ रही थी। वह एकांत में बैठकर रोना चाहती थी। आह, आज माता पिता, भाई बहन, सखियां सहेलियां सब छूट जाएंगी। फिर ना मालूम कब इनसे मिलने का सहयोग बने। ना जाने अब कैसे आदमियों से पाला पड़ेगा, ना जाने उनका स्वभाव कैसा होगा। यहाँ जरा सा सिर में दर्द होता है तो अम्मा और बाबूजी घबरा जाते हैं, तुरंत वैद्य हकीम आ जाते हैं। वहाँ ना जाने क्या हाल हुआ। भगवान, बंद घर कैसा रहा जाएगा। और वे यानी उसके पति तो बहुत सुशील मालूम होते हैं, हाँ कुछ अभिमानी अवश्य हैं। कहीं उनका स्वभाव निष्ठुर हुआ तो सहसा उसकी माता ने आकर कहा, बेटी, तुमसे एक बात कहने की याद न रही, वहाँ नाग पूजा अवश्य करती रहना। घर के लोग चाहे मना करे, पर इसे तुम अपना कर्तव्य समझना। अभी मेरी जरा सी आंख झपक गई, नाग बाबा ने स्वप्न में दर्शन दिए। तिलोत्तमा बोली, अम्मा, मुझे भी उन्होंने दर्शन दिए, पर बहुत ही विकराल रूप में। बड़ा भयंकर सपना था। देखना तुम्हारे घर में कोई सांप ना मारने पाए। यह मंत्र नित्य अपने पास रखना, माँ बोली। तिलोत्तमा अभी कुछ जवाब देने ही जा रही थी कि अचानक बारात की ओर से रोने के शब्द सुनाई दिए। एक क्षण में हाहाकार मच गया। भयंकर शोक घटना हो गई। वर को सांप ने काट लिया। वह बहू को विदा कराने आ रहा था। पालकी में मसनद के नीचे एक काला सांप छिपा बैठा था। वह ज्यों ही पालकी में बैठा, सांप ने काट लिया। चारों ओर कोहराम मच गया। तिलोत्तमा पर तो मानो वज्रपात हो गया। उसकी माँ सिर पीट पीट कर रोने लगी। उसके पिता बाबू जगदीश चंद्र मूर्छित होकर गिर पड़े। हृदय रोग से तो पहले से ही पीड़ित थे। झाड़ फूक करने वाले आए, डॉक्टर बुलाए गए, पर विष घातक था। जरा देर में वर के होठ नीले पड़ गए, नख काले हो गए, मूर्छा आने लगी। देखते देखते शरीर ठंडा पड़ गया। तिलोत्तमा जो अभी तक वियोग दुख में ही मग्न थी, ससुराल के कष्टों और दुर्व्यवस्थाओं की चिंताओं में पड़ी हुई थी, पर अब उसे होश आया कि वह जिस नाव में बैठी थी वह अब डूब रही है। एक क्षण पहले वह कदाचित जिस पुरुष पर झुंझला रही थी, जिसे लुटेरा और डाकू समझ रही थी, वह अब कितना प्यारा था। उसके बिना जीवन असहाय था। एक दीपक बुझ गया, एक वृक्ष था फल फूल विहीन। अभी एक क्षण पहले वह दूसरों की ईर्ष्या का कारण थी, अब वह दया और करुणा का। थोड़े ही दिनों में उसे ज्ञात हो गया कि मैं पति विहीन होकर संसार के सब सुखों से वंचित हो गई हूँ। एक वर्ष बीत गया। जगदीश चंद्र पक्के धर्मावलंबी आदमी थे, पर तिलोत्तमा का वैधव्य उनसे सहा न जाता था। उन्होंने तिलोत्तमा के पुनर्विवाह का निश्चय कर लिया। हंसने वालों ने तालियां बजाई, पर जगदीश बाबू ने हृदय से काम लिया। तिलोत्तमा पर सारा घर जान देता था। उसकी इच्छा के विरुद्ध कोई बात न होने पाती थी। वह घर की मालकिन बना दी गई थी। सभी उस बात का ध्यान रखते थे कि उसे जरा सा भी रंज न होने पाए। लेकिन उसके चेहरे पर हमेशा एक उदासी छाई रहती, जिसे देखकर सब लोगों को बहुत दुख होता। कई महीनों के लगातार प्रयास के बाद एक कुलीन सिद्धांतवादी सुशिक्षित वर मिला। उसके घर वाले भी शादी के लिए राजी हो गए। अगर दुखी तो थी तो बस तिलोत्तमा। वह मन में कुड़ती कि अगर मेरे भाग्य में सुहाग ही लिखा होता तो यह वज्र ही क्यों गिरता। उसे कभी कभी ऐसी शंका होती कि मैं फिर विधवा हो जाऊंगी।
जब विवाह निश्चित हो गया और वर की तस्वीर उसके सामने आई तो उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। चेहरे में कितनी सज्जनता, कितनी दृढ़ता, कितनी विचारशीलता टपकती थी। वह चित्र को लिए हुए माता के पास गई और शर्म से सिर झुकाकर बोली, अम्मा, मुझसे मुंह ना खोलना मुझको जा रहा है, पर अवस्था ऐसी आ पड़ी है, बिना मुंह खोले रहा नहीं जाता। आप बाबूजी को मना कर दें, मैं जिस दशा में हूँ संतुष्ट हूँ। मुझे भय हो रहा है कि अब की फिर ऐसी शोक घटना दोबारा ना हो जाए। माँ ने सहमी हुई आंखों से देखकर कहा, बेटी, ऐसी अपशकुन की बातें ना कर, तुम्हारे मन में भय समाया गया है, इसी से भ्रम होता है। जो होना था वह हो गया, अब तुम ईश्वर के पर सब छोड़ दो। पता नहीं मुझे ऐसा मालूम होता है, क्यों तुम्हें ऐसी शंका क्यों होती है? ना जाने क्यों कोई मेरे मन में बैठा हुआ कह रहा है कि फिर अनिष्ट होगा। मैं नित्य डरावने सपने देखती हूँ, जैसे कोई प्राणी जिसकी सूरत सांप से बहुत मिलती जुलती है मेरी चारपाई के चारों ओर घूमता है और मैं भय से चुप्पी साध करके रह जाती हूँ। माँ ने समझा यह सब भ्रम होगा। विवाह की तिथि नियत हो गई। यह केवल तिलोत्तमा का पुनः संस्कार न था, बल्कि समाज सुधारक का एक क्रियात्मक उदाहरण था। समाज सुधारकों का एक दल दूर से विवाह में सम्मिलित होने के लिए आने लगा। विवाह वैदिक रीति से हुआ। मेहमानों ने खूब व्याख्यान दिए, पत्रों ने खूब आलोचनाएं की। बाबू जगदीश चंद्र के नैतिक साहस की सराहना होने लगी। तीसरे दिन बहू के विदा होने का मुहूर्त था। जनवासे में यथासाध्य रक्षा के सभी साधनों से काम लिया गया। बिजली की रोशनी से सारा जनवासा दिन सा हो गया। भूमि पर रेंगती हुई चींटी भी दिखाई देती थी। केशों में न कहीं शिकन था, न सिलवट, न झोल। शामियाने के चारों तरफ कनातें खड़ी कर दी गई थी। किसी तरफ से कीड़े मकोड़े तक भी आने की संभावना नहीं थी। पर भावी प्रबल होती है। प्रातःकाल के चार बज रहे थे। तारागणों की बारात विदा हो रही थी। बहू की विदाई की तैयारी हो रही थी। एक तरफ शहनाइयाँ बज रही थी तो दूसरी तरफ विलाप की आर्त ध्वनि उठ रही थी। पर तिलोत्तमा की आंखों में आंसू न थे। समय नाजुक था। वह किसी तरह घर से बाहर निकल जाना चाहती थी। उसके सिर पर तलवार लटक रही थी। रोने और सहेलियों से गले मिलने में कोई आनंद ना था। जिस प्राणी का फोड़ा चिलक रहा हो उसे जराह का घर बाग में सैर करने से ज़्यादा अच्छा लगे तो क्या आश्चर्य है। वर को लोगों ने जगाया, बाजा बजने लगा। वह पालकी में बैठने को चला कि वधू को विदा करा लावे, पर जूते में पैर डाला ही था कि चीख मारकर पैर खींच लिया। मालूम हुआ पाँव से चिंगाड़ियों पर पड़ गया। देखा एक काला सांप जूते से निकलकर रेंगता चला जाता था, देखते देखते गायब हो गया। वर ने एक सर्द आह भरी और बैठ गया। आंखों में अंधेरा छा गया। एक क्षण में सारे जनवासे में खबर फैल गई। लोग लोग दौड़ पड़े। औषधियाँ पहले ही रख ली गई थी। सांप का मंत्र जानने वाले कई आदमी बुला लिए थे। सभी ने दवाइयाँ दी, झाड़ फूक हुई, औषधियाँ दी, पर काल के सामने किसी का वश कहाँ चलता है। मौत सांप का वेश धरकर आई थी। तिलोत्तमा ने सुना तो सिर पिट लिया। वह विकल होकर जनवासे की तरफ दौड़ी।
चादर ओढ़ने की सुधि ना रह गई। वह अपने पति के चरणों में माथा लगाकर जन्म को सफल बनाना चाहती थी। घर की स्त्रियों ने रोका, माता ने रोकना चाहा, पर बाबू जगदीश चंद्र ने कहा, कोई हर्ज नहीं, जाने दो, पति के दर्शन कर लेने दो, यह अभिलाषा क्यों रह जाए। इस अद्भुत घटना का समाचार दूर दूर तक फैल गया। जगदीश चंद्र ने नसीब ठोक लिया। निश्चय हो गया कि कन्या के भाग्य में विधवा रहना ही लिखा है। नाग की पूजा अब साल में दो बार होने लगी। तिलोत्तमा के चरित्र में भी एक विशेष अंतर दिखने लगा। भोग और विहार के दिन भक्ति अब और देव आराधना में कटने लगे। इस प्रकार तीन साल बीत गए। ढाका विश्वविद्यालय के अध्यापक दयाराम ने इस किस्से को फिर ताज़ा किया। वे पशु शास्त्र के ज्ञाता थे। उन्हें सांपों के आचार व्यवहार का विशेष रीति से अध्ययन किया था। वे इस रहस्य को खोलना चाहते थे। जगदीश चंद्र को विवाह का संदेशा भेजा। उन्होंने बहुत टाल मटोल किया, पर दयाराम ने और भी आग्रह किया। लिखा, मैं वैज्ञानिक अन्वेषण के लिए निश्चय किया हूँ। मैं इस विषधर नाग से लड़ना चाहता हूँ। अगर सौ दांत लेकर आए तो भी मुझे कोई हानि नहीं पहुँचा सकता। वह मुझे काट कर आप ही मर जाएगा। अगर वह मुझे काट भी ले तो भी मेरे पास मंत्र और औषधियाँ हैं। मैं एक क्षण में उसके विष को उतार सकता हूँ। आप मेरे विषय में कुछ चिंता न कीजिए। मैं विष के लिए अजय हूँ। जगदीश चंद्र को भी कोई उज्र ना था। उन्होंने एक विशेष प्रयत्न यह किया कि विवाह ढाका में ही हो। अतः वे अपने कुटुंबियों को साथ लेकर विवाह के एक सप्ताह पहले गए। चलते समय अपने संदूक, बिस्तर आदि खूब देखभाल कर लिए कि कहीं कोई सांप छिप कर न बैठा हो। शुभ लग्न में विवाह संस्कार हो गया। तिलोत्तमा विकल हो रही थी। मुख पर एक रंग आता था, जाता था, पर संस्कार में कोई विघ्न बाधा ना पड़ी। तिलोत्तमा रो धोकर ससुराल गई। जगदीश चंद्र लौट आए, पर ऐसे चिंतित जैसे कोई आदमी सराय में खुला हुआ संदूक छोड़कर बाजार चला जाए। तिलोत्तमा के स्वभाव में अब एक विचित्र रूपांतर हुआ। वे औरों से हंसती बोलती, आराम से खाती पीती, सैर करती, थिएटर जाती, अन्य सामाजिक सम्मेलनों में भी शरीक होती। इन अवसरों पर वह प्रोफेसर दयाराम से बड़े ही प्रेम का व्यवहार करती, उनके आराम का बहुत ध्यान रखती, कोई काम उनकी इच्छा के विरुद्ध न करती। अगर कोई अजनबी आदमी उसे देखकर कह दे, देख ले तो यह बोले कि गृहिणी हो तो ऐसी। दूसरों की दृष्टि में इस दंपत्ति का जीवन आदर्श था, किंतु आंतरिक दशा कुछ और ही थी। उनके साथ शयनागार में जाते ही उसका मुख विकृत हो जाता, भौहें तन जाती, माथे पर बल पड़ जाता है, शरीर अग्नि की भांति जलने लगता, पलकें खुली रह जाती, नेत्रों से ज्वाला सी निकलने लगती, उसमें से झुलसती हुई लपटें निकलती, मुख पर कालिमा छा जाती। यद्यपि स्वरूप में कोई विशेष अंतर न दिखाई देता, पर ना जाने क्यों भ्रम होने लगता यह कोई नागिन है। कभी कभी वह फुफकारने भी लगती। इस स्थिति में दयाराम को उसके समीप जाने का या उससे बोलने का हिम्मत ना पड़ पाता, हिम्मत नहीं होती। वह उसके रूप लावण्य पर मुग्ध थे, किंतु इस अवस्था में उन्हें घृणा होती थी।
उसे इस उन्माद के आवेग में छोड़कर वह बाहर निकल जाते। यह रहस्य उनकी समझ में नहीं आ रहा था। अब उन्हें अपना जीवन असहनीय मालूम पड़ता था। अपने दुस्साहस पर वे पछताते थे। यह अवश्य कोई प्रेत लीला है। शनैः शनैः उनकी हालत यह हो गई कि वे सदैव तिलोत्तमा से सशंक रहने लगे। डर लगता कि कहीं मुझे मार ना डाले। उन्हें हिप्नोटिज्म पर विश्वास था, भरोसा था, लेकिन वह भी निष्फल हो गया। एक दिन प्रोफेसर दयाराम किसी वैज्ञानिक सम्मेलन में गए हुए थे। लौटे तो बारह बज गए। वर्षा के दिन थे, नौकर चाकर सो रहे थे। वे तिलोत्तमा के शयनगार में यह पूछने गए कि मेरा भोजन कहाँ रखा है। अंदर कदम रखा ही था कि वे डर गए। तिलोत्तमा के सिरहाने एक अति भीमकाय काला सांप बैठा हुआ था। प्रोफेसर साहब चुपके से लौट आए और अपने कमरे में जाकर किसी औषधि की एक खुराक पी और पिस्तौल तथा सांगा लेकर फिर तिलोत्तमा के कमरे में पहुंचे। विश्वास हो गया कि यह मेरा पुराना शत्रु है। इतने दिनों से टो लगाता हुआ यहाँ आ पहुंचा, पर इसे तिलोत्तमा से क्यों इतना स्नेह है? उसके सिरहाने क्यों बैठा है? यह क्या रहस्य है? उन्होंने सांपों के विषय में कई अद्भुत कथाएं पढ़ी और सुनी थी, पर ऐसी कौतूहलजनक घटना का उल्लेख कहीं ना देखा था। तिलोत्तमा के सिर पर अचानक वे इस भांति सशस्त्र होकर कमरे में पहुंचे तो वहां सांप ना था। तिलोत्तमा के सिर पर भूत सवार हो गया। वह बैठी हुई आग्नेय नेत्रों से द्वार की ओर ताक रही थी। उनके नयनों से ज्वाला निकल रही थी। दयाराम को देखते ही बिजली की तरह उन पर टूट पड़ी और हाथों से आघात करते हुए उन्हें दांतों से काटने की चेष्टा करने लगी। फिर अपने दोनों हाथों से उनके गर्दन में डाल दिए। दयाराम ने बहुतेरा चाहा, एड़ी चोटी का जोर तक लगाया कि अपना घड़ा छु, गला छुड़ा लें, लेकिन तिलोत्तमा का बाहुपाश प्रतिक्षण सांप की केंडली की भांति कठोर एवं संकुचित होता जाता था। उधर यह संदेह था कि इसने मुझे काटा तो कदाचित इसे ही जान से हाथ धोना पड़ जाएगा, क्योंकि उन्होंने जो औषधि पी थी वह सर्प विष से भी अधिक घातक थी। इस दशा में उन्हें शोकमय विचार उत्पन्न हुआ कि यह भी कोई जीवन है। दंपति दाम्पत्य सुख तो उन पर उन्हें मिला नहीं, तो वह अब जी कर के क्या करेंगे। हर समय ये एक मरने का भय, ये क्या माया है? यह वह सांप का कोई प्रेत तो नहीं जो इसके सिर पर आकर हमेशा चढ़ जाता है। यह कहते हुए तिलोत्तमा सोच ही रहे थे कि तिलोत्तमा के हाथ रस्सी के फंदों की भांति उनकी गर्दन पर कसे जा रहे थे। वे दीन असहाय भाव से इधर उधर ताकने लगे। क्यों कर जान बचाए, कोई उपाय न सूझा जाता था। सांस लेना भी दूभर हो रहा था। देह शिथिल पड़ गई, पैर थरथराने लगे। सहसा तिलोत्तमा ने उनके बाहों की ओर मुंह बढ़ाया। दयाराम कांप उठे। मृत्यु आंखों के सामने न रही थी। मन ने कहा, यह इस समय मेरी स्त्री नहीं, विषैली नागिन है, जिसके विष से जान बचानी मुश्किल है। अपनी औषधि पर जो भरोसा था वह जाता रहा। हे भगवान, कितना विकराल रूप है, प्रत्यक्ष नागिन मालूम पड़ती है। अब उल्टी पड़ी है सीधी, इस दशा में का अंत तो करना ही पड़ेगा।
उन्हें ऐसा जान पड़ता था कि अब गिरा जाता हूँ। तिलोत्तमा बार बार सांपों की भांति फुफकार कर जीभ निकाल कर उनकी ओर झपटती और एकाएक कर्कश स्वर में बोली, मूर्ख, तेरा इतना साहस कि तू इस सुंदरी से प्रेमालिंगन करे? यह कहकर वह बड़े वेग से काटने को दौड़ी। दयाराम का भी धैर्य जाता रहा। उन्होंने दाहिना हाथ सीधा किया, तिलोत्तमा की छाती पर पिस्तौल चला दिया। तिलोत्तमा पर कुछ असर ना हुआ। उसकी बाहें और भी कड़ी हो गईं। आंखों से चिंगारियां निकले निकलने लगी। दयाराम ने दूसरी गोली भी दाग दी। यह चोट पूरी पड़ी। तिलोत्तमा का भाव बंधन ढीला पड़ गया और एक क्षण में उसके हाथ नीचे की ओर लटक गए, सिर झुक गया और वह भूमि पर गिर पड़ी। तब वह दृश्य देखने में आया जिसका उदाहरण कदाचित अलिफ लैला और चंद्रकांता में भी न मिले। वहीं पलंग के पास जमीन पर एक काला दीर्घकाय सर्प पड़ा तड़प रहा था। उसकी छाती और मुंह से खून की धारा बह रही थी। दयाराम को अपनी आंखों पर विश्वास न आता था। यह कैसी अद्भुत प्रेत लीला है, कैसी समस्या है, किससे पूछे? इस तिलिस्म को तोड़ने का प्रयत्न करना मेरे जीवन का एक कर्तव्य हो गया। उन्होंने सांगे से सांप की देह में एक कोचा मारा और फिर उसे लटकाए हुए आंगन में लाए। बिल्कुल बेदम हो गया। उन्होंने उसे अपने कमरे में ले जाकर एक खाली संदूक में बंद कर दिया। उसमें भूस भरवाकर बरामदे में लटकाना चाहते थे। इतना बड़ा गेहूं सांप किसी ने देखा ना होगा। तब वे तिलोत्तमा के पास गए। डर के मारे कमरे में कदम रखने की हिम्मत ना पड़ती थी। हाँ, इस विचार से कुछ तस्कीन होती थी कि सर्प प्रेत मर गया है तो उसकी जान बच गई होगी। इस आशा और भय की दशा में वे अंदर गए तो तिलोत्तमा आईना के सामने खड़ी केस सवार रही थी। दयाराम को मानो चारों पदार्थ मिल गए। तिलोत्तमा का मुख कमल जैसा खिला हुआ था। उन्होंने कभी उसे इतना प्रफुल्लित न देखा था। उन्हें देखते ही वह उनकी ओर प्रेम से चली आई और बोली, आज इतनी रात कहाँ रहे? दयाराम प्रेमोन्नत होकर बोले, एक जलसे में चला गया। तुम्हारी तबीयत कैसी है, कहीं दर्द तो नहीं? तिलोत्तमा ने उनको आश्चर्य से देखकर पूछा, तुम्हें कैसे मालूम मेरी छाती में ऐसा दर्द हो रहा है जैसे चिलक पड़ गई हो?